नमस्कार दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे daily current affairs के बारे में और आज के current affairs के बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं। और आज है एक जून दो हज़ार उन्नीस, तो आज हम देखेंगे एक जून दो हज़ार उन्नीस का जितना भी current affairs बन रहा है वो सभी current affairs इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों कुछ दिन पहले हमने current affairs शुरू किया था, लेकिन बीच में किसी कारणवश बंद कर दिया गया था और अभी आज से दोस्तों हम daily current affairs आपके लिए लेकर आएंगे, तो आप हमसे जुड़े रहें। यदि आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले आप हमारे वीडियो को लाइक जरूर कर लें। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे daily current affairs आपको यूं ही उपलब्ध होता रहे। तो उसके पास जो बेल आइकन घंटे का सा बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचनाएं तुरंत वीडियो डालते ही आपको मिल सके। अब दोस्तों आज का जो पहला क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन आपके लिए है और वह क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के नए गृह मंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंत्रालय का चयन किया है, उसमें गृह मंत्री बनाए गए हैं। तो पहले गृह गृह मंत्री हैं वो किसे चुना गया है? तो ऑप्शन आपके पास है राजनाथ सिंह, अमित शाह है, गिरिराज सिंह या सनी देओल। तो इन चारों में से जो भी राइट आंसर होगा उसका आंसर आपको हमको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। तो नीचे कमेंट में करके हमें बताएं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो गृह मंत्री हमारे कौन बने हैं ये आप हमें कमेंट करके बताएंगे। अब शुरू करते हैं आज का current affairs. आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, तीस मई को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? तो हाल ही में दोस्तों तीस मई को गोवा राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गोवा। तो तीस मई को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? तो गोवा का स्थापना दिवस मनाया गया है। तो जानते हैं दोस्तों गोवा के बारे में, ये आपको मैप में दिखाई दे रहा है, ये मैप है गोवा का मैप है। तो गोवा तीस मई दो उन्नीस सौ सत्तासी को इसकी स्थापना की गई थी। ये मैप में आपको गोवा दिखाई दे रहा है। गोवा में दोस्तों समुद्री इलाका, समुद्री किनारे बीच है, जिसके कारण गोवा बहुत ही प्रसिद्ध है। यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं। तो इसके बारे में जानते हैं दोस्तों। तो गोवा जब स्थापना हुआ था तो वह भारत का छब्बीसवां राज्य बना था। दोस्तों गोवा का गठन कब हुआ? तीस मई उन्नीस सौ सतासी को हुआ। गोवा की राजधानी कहाँ है? तो गोवा की राजधानी है पणजी। मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत है गोवा के वर्तमान मुख्यमंत्री। तो rajyapal कौन है? मृदुला सिन्हा है गोवा के वर्तमान rajyapal. तो इतनी जानकारी दोस्तों आपको भारत के हर राज्य के बारे में पता होनी चाहिए। तो ये जानकारी दोस्तों मैंने एक अन्य भारत के प्रमुख मुख्यमंत्री, rajyapal और उनका वीडियो बनाकर डाल रखा है। यदि आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, तो वहां पर जाकर आप हमारे वह वीडियो भी देखें, जिससे आपको सभी राज्यों के बारे में इतनी जानकारी तो आपको मालूम हो सके। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक और सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पार्टी ने अपने प्रवक्ताओं को एक महीने तक टीवी चैनलों पर जाने से मना किया है? तो किस पार्टी ने किया है दोस्तों? तो हाल ही में ऐसा करने वाली कौन सी पार्टी है? तो जल्दी से इसका आंसर आप हमें कमेंट में दीजिए। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर होगा कांग्रेस पार्टी। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी ने अपने प्रवक्ताओं से एक महीने तक किसी भी टीवी चैनल की डिबेट में जाने से मना कर दिया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कांग्रेस पार्टी। तो कांग्रेस पार्टी के बारे में जानते हैं दोस्तों, ये आपको फोटो में दिखाई दे रहा है, ये है कांग्रेस पार्टी का सिंबल, ये हाथ का निशान है, ये पार्टी का सिंबल है। तो इसके बारे में जानते हैं इसकी स्थापना कब हुई, स्थापना के बाद में वर्तमान में इसकी कितनी loksabha की और राज्यसभा की सीटें हैं। तो ये फोटो है दोस्तों आपको दिखाई दे रहे हैं, यह जब कांग्रेस पार्टी की स्थापना हुई थी उस समय की जो पहली फोटो है, पहले अधिवेशन की फोटो है, यह उस समय की फोटो है। तो इसके बारे में देखते हैं। तो नीचे दिया भी गया है कि the first Indian National Congress अठारह सौ पिचासी में, तो अठारह सौ पिचासी में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की गई थी। तो इसके बारे में और जानते हैं दोस्तों। तो इसकी स्थापना भी आपको मैंने बताई कि कांग्रेस पार्टी की स्थापना अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पिचासी को की गई थी। इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं दोस्तों राहुल गांधी हैं इसके वर्तमान अध्यक्ष। इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो कांग्रेस पार्टी का मुख्यालय है यह चौबीस अकबर रोड नई दिल्ली में स्थित है। तो loksabha में दोस्तों इसकी वर्तमान में सीटें कितनी है? तो loksabha में बावन सीटें हैं जो कांग्रेस के सिंबल पर चुनाव जीत कर आए हैं। इस बार जो सत्रहवीं loksabha है उसमें बावन सीटें हैं। तो राज्यसभा में दोस्तों, तो राज्यसभा में कांग्रेस पार्टी की पचास सीटें हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आपदा सेंस लगाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो आपदा सेंस यानी किसी प्रकार के प्राकृतिक आपदा आ जाए उससे बचने के लिए उसका जो रिलीफ फंड है या उसको पैसा एकत्र करने के लिए आपदा सेंस लगाया है, टैक्स लगाया है, ऐसा लगाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो वह बन गया दोस्तों केरल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केरल राज्य। तो केरल राज्य ने आपदा सेंस लगाने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। तो जानते हैं दोस्तों केरला के बारे में था, केरला ने ऐसा क्यों किया है? तो आपको पता होगा कुछ दिनों पहले दोस्तों केरला में बाढ़ आ गई थी। तब बाढ़ आने से केरला पूरी तरह जलमग्न हो गया था, यानी पानी में डूब गया था। तब बहुत नुकसान केरला को हो गया था, जिसके लिए आपदा सेंस लगाकर उसका आपदा फंड में पैसा एकत्रित करने के लिए केरल सरकार ने यह शुरू किया है। दोस्तों केरला के बारे में जानते हैं तो केरला दोस्तों भारत का बहुत ही विकसित राज्य है, तो उसके बारे में जानते हैं केरला का गठन कब हुआ। तो केरला का गठन दोस्तों एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ। राजधानी कहाँ है? तो केरला की राजधानी दोस्तों तिरुवनंतपुरम है। mukhyamantri कौन है? पिनाराई विजयन है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी के ये mukhyamantri हैं। rajyapal कौन है? पी सदाशिवम इसके वर्तमान rajyapal हैं। तो इतनी जानकारी दोस्तों आपको केरला के बारे में पता होनी चाहिए। अब जो ये आपदा सेस टैक्स लगाया है इसके बारे में बता दे रहा हूँ। ये टैक्स क्या है दोस्तों? तो केरल सरकार ने दोस्तों एक जून से जी एस टी पर एक फीसदी आपदा सेस लेगी और यह लेवी का मकसद क्या है? मकसद आपदा के लिए फंड जुटाना है दोस्तों। तो केरल में पिछले साल आई बाढ़ की तबाही से निपटने के लिए सरकार ने आपदा सेस लगाने का फैसला किया है। इसके साथ ही केरल आपदा सेस लगाने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। तो यह लेवी राज्यों के बीच सामानों के लाने ले जाने पर लगाया गया है। दोस्तों आपदा सेस से मिलने वाली जो भी रकम, जो भी राशि होगी, उसका इस्तेमाल सरकार कहाँ पर करेगी? सरकार बाढ़ प्रभावित लोगों के पुनर्वास, उनको मुआवजा देने, उनके पुनर्निर्माण के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। दोस्तों सरकार को एक साल में इस उपकर यानी इस सेंस या इस टैक्स से छह सौ करोड़ रुपए से अधिक अतिरिक्त आय होने की उम्मीद है। दोस्तों बता दें कि दो हज़ार अठारह में केरल में भयंकर बाढ़ आई थी, इससे लाखों लोगों प्रभावित हुए थे। तथा सौ साल में यह सबसे भयानक बाढ़ थी। सरकार ने इसे लेवल थ्री की आपदा घोषित की थी। तो इनसे बचने के लिए केरल सरकार ने यह टैक्स की शुरुआत की है। यह बहुत ही भी अच्छा कदम है केरला सरकार का। नेक्स्ट है दोस्तों, पेमा खांडू किस राज्य के mukhyamantri बने हैं? तो हाल ही में दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में चुनाव हुए थे, तो अरुणाचल प्रदेश के mukhyamantri कौन बने हैं? पेमा खांडू। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश के बारे में जानते हैं। अब पेमा खांडू के बारे में भी जानते हैं, ये किस पार्टी से हैं। ये फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं, ये हैं दोस्तों अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान जो mukhyamantri बने हैं वह हैं पेमा खांडू। तो ये है बी डी मिश्रा जो शपथ दिलवा रहे हैं, यह है rajyapal अरुणाचल प्रदेश के rajyapal. तो अरुणाचल प्रदेश के बारे में जानते हैं। तो अरुणाचल प्रदेश का दोस्तों जो गठन हुआ है वह कब हुआ? तो अरुणाचल प्रदेश का गठन है यह बीस फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ था। राजधानी कहाँ है? ईटानगर है अरुणाचल प्रदेश की वर्तमान राजधानी। mukhyamantri कौन है? पेमा खांडू, आपको अभी बताया। तो rajyapal कौन है? बी डी मिश्रा जो शपथ दिलवा रहे हैं, ये बी डी मिश्रा वर्तमान rajyapal हैं। तो इतनी जानकारी आपको हर राज्य के बारे में पता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश की साठ सदस्यीय विधानसभा के लिए हाल ही में जो loksabha चुनाव के साथ में चुनाव संपन्न हुए थे, उस चुनाव में साठ में से दोस्तों इकतालीस सीट सीट के साथ पूर्ण बहुमत मिला है। किस पार्टी को मिला है? भारतीय जनता पार्टी को मिला है। और भारतीय जनता पार्टी के ये mukhyamantri पेमा खांडू बने हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में नाइजीरिया के राष्ट्रपति के रूप में किसने दूसरी बार शपथ ली है? तो हाल ही में दोस्तों नाइजीरिया के राष्ट्रपति के रूप में शपथ किसने ली है? तो ये पहली बार पहले भी थे, अभी दूसरी बार लगातार शपथ ले रहे हैं। तो इसका नाम क्या होगा? इनका नाम है दोस्तों महमूद बुहारी। तो ये फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं, ये नाइजीरिया के दूसरी बार राष्ट्रपति बने हैं महमूद बुहारी। इन्होंने हाल ही में शपथ ली है। तो नाइजीरिया के बारे में जानते हैं दोस्तों। तो नाइजीरिया की राजधानी कहाँ है? तो नाइजीरिया जो कंट्री है उसकी राजधानी है अबूजा। मुद्रा क्या है? तो नाइजीरिया की मुद्रा दोस्तों है नाइरा है नाइजीरिया की वर्तमान मुद्रा। दोस्तों महमूद बुहारी के बारे में जानते हैं। तो महमूद बुहारी को नाइजीरिया के राष्ट्रपति के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए शपथ दिलाई गई है। यह एक अभियान के बाद जो सुरक्षा खतरों से निपटने और भ्रष्टाचार को जड़ से खत्म करने पर केंद्रित है। दोस्तों उन्होंने राजनयिक समुदाय के सदस्यों द्वारा उपस्थित निम्न प्रोफाइल कार्यक्रम के दौरान भाषण नहीं दिया गया था। एक पूर्व सैन्य शासक जो महमूद बुखारी है या महमूद बुहारी हैं, उन्होंने फरवरी दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में अपने मुख्य चुनौतीकर्ता यानी पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यानी पी डी पी के पूर्व उपाध्यक्ष अतीकू अबूबकर को हराने के लिए छप्पन प्रतिशत वोट हासिल किया था, जिसके बाद इन्हें अभी दूसरी बार राष्ट्रपति चुन लिया गया है। तो यह है नाइजीरिया के राष्ट्रपति महमूद बुहारी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने फास्ट टैग की बिक्री शुरू की है? तो हाल ही में दोस्तों किस ई कॉमर्स कंपनी ने शुरू की है? तो ये किया है अमेजोन ने। तो अमेजोन ने दोस्तों हाल ही में फास्ट टैग की बिक्री की शुरुआत कर दी है। ये फास्ट टैग क्या है इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यदि आपने अभी तक हमारे वीडियो को शेयर नहीं किया है तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर भी कर दें। तो फास्ट टैग के बारे में जानते हैं। तो टोल टैक्स पर आपको दोस्तों ये फास्ट टैग का कई गाड़ियों पर लोगो लगा हुआ दिखाई दिया होगा, जिससे तुरंत गाड़ी में रेलवे जो टोल टैक्स है उस टोल टैक्स पर गाड़ी ज़्यादा समय नहीं रोकनी पड़ती है। इसके लिए इसकी बिक्री के लिए दोस्तों सरकार ने अमेजोन से बॉन्ड साइन किया है। इसके बारे में जानते हैं। तो अमेजोन के बारे में जानते हैं पहले। तो अमेजोन की स्थापना कब हुई? तो अमेजोन की जो स्थापना है वह हुई है दोस्तों पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को की गई थी। तो इसके संस्थापक है या इसके मालिक हैं वह कौन है? वह है जेफ बेजोस। इसके वर्तमान मालिक भी वही हैं, तो इसकी स्थापना करने वाले भी जेफ बेजोस हैं। दोस्तों टोल प्लाजा से भीड़ भाड़ खत्म करने एवं डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए जो केंद्र सरकार है, केंद्र सरकार ने फास्ट टैग को online e e commerce site Amazon पर, जो ई कॉमर्स साइट है, सॉरी ये ई कॉमर्स होगा, ई कॉमर्स साइट अमेजोन पर बेचने का फैसला किया है। अब इन्हें दोस्तों अमेजोन से भी आप खरीद सकते हैं। तो सरकार के इस फैसले से उम्मीद जताई जा रही है कि इससे टोल नाकों पर ट्रैफिक जाम नहीं लग पाएगा। दोस्तों अमेजोन से खरीदने में इसकी सुविधा क्या होगी? तो अमेजोन से खरीदने के लिए दोस्तों फास्ट टैग को फिर से चार्ज किया जा सकता है और इससे टोल प्लाजा पर पैसे ऑटोमेटिकली ही कट जाएंगे। तो अमेजोन पर मिलने वाला फास्ट टैग केवल कारों, जीप और वैन के लिए ही मान्य होगा। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय की तरफ से जारी स्टेटमेंट के मुताबिक ऑनलाइन मिलने वाले फास्ट टैग को कस्टमर खुद ही एक्टिवेट कर पाएंगे। इसलिए इसके लिए दोस्तों आपको मोबाइल में एक फास्ट टैग का एप्लीकेशन आता है, उसको डाउनलोड करना होगा। तो उसके बाद सात इसमें बैंक अधिकृत किए गए हैं, उन बैंकों से आप अपने पैसा इसमें ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको नीचे कमेंट करके हमें बताना है कि हमारे वर्तमान जो केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री हैं वह किसे बनाया गया है, वो भी आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
हाल ही में वायु प्रदूषण के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए हवा आने दे गीत किसने लॉन्च किया है? दोस्तों हाल ही में वायु प्रदूषण के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए हवा आने दे जो गीत है उसको लॉन्च किया है, किसने किया है? तो वह किया केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय। तो इसके बारे में जानते हैं। तो ये सॉन्ग का पोस्टर है हवा आने दे, तो इसके बारे में जानते हैं दोस्तों। जैसे कि अभी विश्व पर्यावरण दिवस दोस्तों आने वाला है, तो विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से हमें कमेंट करके बताइए कि विश्व पर्यावरण दिवस कब, हर वर्ष कब मनाया जाता है। अभी जल्द ही आने वाला है, तो आप बताइए कि जैसे ही अब विश्व पर्यावरण दिवस आने वाला है, इसलिए दोस्तों पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने वायु प्रदूषण पर एक थीम सॉन्ग हवा आने दे को लॉन्च किया है। इस गाने को दोस्तों राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य दोस्तों पर्यावरण की रक्षा के बारे में जागरूकता फैलाना है और पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के सचिव ने अभिनेता शेखर सुमन और गायक शान की उपस्थिति में इस गीत का शुभारंभ किया है। दोस्तों विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? यह प्रतिवर्ष पाँच जून को मनाया जाता है। तो पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में जेम्स मार्पे किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं? तो हाल ही में दोस्तों जेम्स मार्पे हैं वह किस देश के चुने गए हैं? वह पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री चुने गए हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री चुने गए हैं। तो ये फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं, ये हैं जेम्स मार्पे, जिन्हें हाल ही में पापुआ न्यू गिनी का प्रधानमंत्री चुना गया है। दोस्तों पापुआ न्यू गिनी के बारे में जानते हैं। तो पापुआ न्यू गिनी जो कंट्री है उसकी राजधानी क्या है? तो पोर्ट मोरेस्बी इसकी वर्तमान राजधानी है। मुद्रा क्या है? इसकी मुद्रा है दोस्तों किना। इसके बारे में जानते हैं। तो पूर्व वित्त मंत्री और एक प्रमुख वैश्विक गैस विकास सौदे के आलोचक रहे हैं जेम्स मार्पे। इनको संसद द्वारा पापुआ गिनी का प्रधानमंत्री के रूप में चुन लिया गया है। दोस्तों उनका चुनाव उन राजनीतिक उथल पुथल के हफ्तों के बाद हुआ है जब उनके पूर्ववर्ती यानी जो पूर्व प्रधानमंत्री थे पीटर ओनिल ने सात वर्षों से अधिक समय तक सत्ता में रहने के बाद में सदन का समर्थन खो दिया था या जो अविश्वास है वह पारित हो गया था, जिसके बाद में इन्हें जेम्स मोरपे को पापुआ न्यू गिनी का प्रधानमंत्री चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी भारत के कौन से नंबर के प्रधानमंत्री बने हैं? तो दोस्तों हाल ही में जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं वह भारत के पंद्रहवें प्रधानमंत्री बने हैं। तो पंद्रहवें प्रधानमंत्री किस प्रकार बने हैं? तो अभी तक जितने भी प्रधानमंत्री बने हैं उसमें क्रम में दोस्तों पंद्रहवें प्रधानमंत्री कौन बने हैं? नरेंद्र मोदी बने हैं। तो शुरू से एक लेकर अंत तक जो भी पंद्रह प्रधानमंत्री बने हैं उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में अभी बताने जा रहा हूं। तो ये जो loksabha का चुनाव है ये कौन सी loksabha के लिए चुनाव था ये भी आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए दोस्तों। तो ये फोटो में दिखाई दे रहे हैं, ये है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो अब देखते हैं जो पहले प्रधानमंत्री थे वह थे जवाहरलाल नेहरू, जिनका कार्यकाल उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ चौंसठ तक रहा।
फिर थे गुलजारी लाल नंदा, उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर उन्नीस सौ चौंसठ में इनका कार्यकाल समाप्त हो गया। तीसरे थे लाल बहादुर शास्त्री, चौथे थे गुलजारी लाल नंदा, फिर थे पांचवा इंदिरा गांधी, छह नंबर पे दोस्तों मोरारजी देसाई, इनका कार्यकाल आप मैच करते जाइए। चौधरी चरण सिंह थे सातवें नंबर के, आठवें नंबर के इंदिरा गांधी, नौवां नंबर के दोस्तों राजीव गांधी, फिर वी पी सिंह थे, फिर चंद्रशेखर थे, फिर पी वी नरसिम्हा राव बने थे, फिर अटल बिहारी वाजपेयी, फिर एच डी देवगौड़ा, फिर दोस्तों आई के गुजराल, फिर अटल बिहारी वाजपेयी, फिर मनमोहन सिंह, उसके बाद में नरेंद्र मोदी। तो जो दो हज़ार चौदह से लेकर अब तक प्रधानमंत्री हैं, तो दो हज़ार उन्नीस में ये पुनः प्रधानमंत्री चुन लिए गए हैं। तो इस प्रकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पंद्रहवें प्रधानमंत्री बन गए हैं। तो कौन सी loksabha के लिए बने हैं? तो ये सत्रहवीं loksabha का चुनाव था दोस्तों। तो सत्रहवीं loksabha में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सदन का नेता या प्रधानमंत्री चुन लिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आई सी सी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप दो हज़ार उन्नीस कहां पर शुरू हुआ है? दोस्तों हाल ही में जो आई सी सी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप शुरू हुआ है वह दोस्तों इंग्लैंड में शुरू हुआ है। तो इसका राइट आंसर हो गया इंग्लैंड। तो इंग्लैंड में जो आई सी सी क्रिकेट वर्ल्ड कप है वह शुरू हो गया है। दोस्तों इसके बारे में जानते हैं, तो आई सी सी के बारे में जानते हैं। ये फोटो में आपको दिखाई दे रहा है आई सी सी क्रिकेट वर्ल्ड कप दिखाई दे रहा है। इसकी फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? तो आई सी सी की फुल फॉर्म है international cricket council, I सी सी की फुल फॉर्म है। तो आई सी सी की स्थापना दोस्तों कब की गई? तो पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को आई सी सी की स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो दुबई यू ए ई में इसका मुख्यालय स्थित है। तो इसका चेयरमैन कौन है? तो आई सी सी के जो चेयरमैन है वह है दोस्तों शशांक मनोहर, आई सी सी के वर्तमान चेयरमैन है। तो ये था दोस्तों हमारा आज का एक जून का current affairs. तो आपके जो ऊपर ही ऊपर एक नंबर पे हमने क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर भी आपको नीचे कमेंट करके देना है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन है, घंटे का निशान है, उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचनाएं आपको मिल सकें। इस वीडियो की P D F file download करने के लिए इसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहां पर जाकर आप इस वीडियो की पी डी एफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।